देश में एक बर फिर कोरोना के मामले बढ़ती नुज़र आ रहे हैं केंद्री स्वास्तु मंत्रवाले के मुताबिक बीते 24 घंटी में देश में 38,666 ने मामले सामने आए 35,747 लोग ठीक हुए और 478 लोगों की मौत हो गए ने मामलों में संक्रमड दर 1.7-3 फीजदी दर्च की गए देश भर में एक्टिव केस 3,87,670 हैं जो संक्रमड के कुल मामलों का 1.2 एक फीजदी हैं बारत में कोरोना वाइरस के खिलाफ वैक्सिनेशन का आकड़ा 53.6 एक करोड के पार पहुच गया है देश में अब तक 41.6-8 करोड लोगों को वैक्सिन की पहली डोज और 11.9-3 करोड लोगों को दोनों डोज लगाई जा चुकी है देश में संक्रमड के नए मामलों में आधे से जादा केरल से मामले सामने आए हैं शुक्रवार को केरल में 20,452 नए केस आए और 114 मरीजों की मौत दर्श की गई यहां एक्टिव केस की संक्या 1,80,000 है जो देश के कुल सक्रिय मामलों का 46 फीजदी है राजी में पोचिटिवटी रेट 14.35 फीजदी है वहीं मारास्ट्रों में शुक्रवार को कोरोना संक्रमड के 6,686 नए मरीजों की पुष्टी हुई और 118 लोगों की मौत हो गई देश की राजदानी दिल्ली की बात करें तो लगतार यहां तीसरे दिन कोरोना वाइरस से किसी की जान नहीं गई स्वास्त विवाग के आकड़ों की माने तो दिल्ली में 24 घंटे में कोरोना की पचास ने मामले सामने आये और संक्रमितों का आकड़ा बढ़कर 14,36,988 पर पहुच किया राजदानी में बीते 24 घंटे के दोरां 84 कोरोना संक्रमित मरीजों ने बिमारी को मात दी इसके साथ यह आकड़ा बढ़कर 14,14,452 पर पहुच किया दिल्ली में अब एक्टिव मरीजों की संक्या 468 है राजदानी में कोरोना से अब तक 25,068 मरीजों की जान जा चुकी है संक्रमित दढ़की बात करें तो 0.07 प्रतिशत दर्ज की गई स्वास्त विभाक की ओर से जारी आकड़ों में यह जानकारी सामने आई महमारी की दूसरी लाहर शुरू होने के बात से यह नौवी बार है जब एक दिन में किसी भी मरीजों की मौत दर्ज नहीं की गई झाल